JCB backhoe loader me power और hydrolic pressure kitna hota hai, आज मैं वही इस वीडियो में सारा डिटेल्स गेज के माध्यम से आपको दिखाने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आपको पूरे तरीके से अच्छे से समझ में आ जाए कि कितना ताकत होता है जेसीबी में। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं मशीन को सबसे अच्छे जगह पे, लेवल जगह पे, साफ पे खड़े कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पे हम आपके साथ जो है गेज ला करके अंदर में फिट करके दिखाने वाला हूँ ताकत और PSI pressure, hydraulic pressure कितना होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं अंदर गया, उसके बाद जो है हम यहाँ पे आपको दिखाने वाले हैं कि किस जगह पे हम यहाँ पे चेक करेंगे। तो देख सकते हैं ये पीला सा ढक्कन है, यहाँ पे जो है हाइड्रोलिक प्रेशर पॉइंट है ये। तो यहाँ पे गेज जो है हम यहाँ पे फिट करेंगे और देख सकते हैं यहाँ जो है ये देख सकते हैं प्रेशर पॉइंट है, हाइड्रोलिक प्रेशर पॉइंट, यहीं पे हम फिट करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम खोल लेते हैं और खोलने के बाद देख सकते हैं ये जो गेज है हमारा हाइड्रोलिक प्रेशर का, उसको हम यहाँ पे फिट कर रहे हैं और आपको दिखाते हैं कि कितना जो है हाइड्रोलिक प्रेशर पीएसआई मात्रक रहता है न्यू मशीन से लेकर के आपका पुराना मशीन तक। तो स, एक सरीका ही लेवल में रहता है और रख भी सकते हैं। तो यहाँ पे कोई अलग नहीं, आप वीडियो को देखते रहें, पूरा समझ में आ जाएगा कि कितना नया में होता है और कितना पुराना में भी रखना चाहिए। तो देख सकते हैं इस तरह से आपको मैं सारा दिखाने वाला हूं। और अगर Seraj Ansari यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारे चैनल पे हर तरह से जेसीबी से रिलेटेड सारी जानकारियां मिलते रहते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले फ्रेंड्स हमने गेज को ज्वाइन कर लिया है। उसके बाद हम जब मशीन को स्टार्ट करेंगे तो आप अच्छे तरीके से यहाँ पे जो है गेज को ध्यान से देखना है ताकि आपको पूरा अच्छा तरीके से समझ में आ जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले जो है हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं मशीन को। इसके बाद जैसे हम लीवर्स को दबाते हैं तो तीन हज़ार से पार हो रहा है, आप देख सकते हैं, आप अच्छे से देख भी सकते हैं। दोबारा आप देख सकते हैं जब भी मैं लीवर दबाता हूं तो भी हमारा जो है कांटा जो है तीन हज़ार से पार हो रहा है। तो आपको इस तरह से समझ में आया होगा तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, और नहीं समझ में आ रहा है तो आगे मैं आपको और डिटेल्स में देने वाला हूं। तो देख सकते हैं जब भी हम लीवर्स को दबाते हैं तो तीन हज़ार से पार, मतलब कि तैंतीस सौ मैक्सिमम पी एस I होता है, मतलब कि JCB three D x में तैंतीस सौ हाइड्रोलिक प्रेशर पी एस I में होता है। और friends JCB three D X extra में जो है वो छत्तीस सौ P S I hydraulic pressure दिया होता है। तो आपको लाइव करके नया मशीन में दिखाया गेज को माफ करके कि कितना जो है नया में जेसीबी का हाइड्रोलिक प्रेशर ताकत होता है। तो आज मैं वही दिखाया आपके सामने। तो आपका मशीन नया हो तो भी तैंतीस सौ P S I hydraulic pressure होना चाहिए। अगर आपका नया मशीन नहीं हो, पुराना हो तो भी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। बाकी आपका कम फ्लो हो रहा है हाइड्रोलिक प्रेशर तो आपका पंप से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो इस तरह से आपको लाइव करके पूरा दिखाया। तो चलिए मैं अभी गैस को खोल लिया हूँ, उसके बाद आपको फिर से फिट करके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा सा हाइड्रोलिक ऑयल गिर सकता है और गिरेगा ही, क्योंकि पॉइंट में जो ऑयल रहता है थोड़ा वो निकल जाता है। बाकी जो है हमें एडेप्टर को अच्छे तरीके से यहाँ पे फिट कर लेना है, नहीं तो आपका जब भी मशीन जब चालू करेंगे आपका हाइड्रोलिक प्रेशर से ऑयल जो है हाइड्रोलिक बहुत सारा गिर जाएगा, मतलब खाली भी हो सकता है। इस तरीके में ध्यान दें और कभी भी जब आप हैं खोलें ना, ताकि इसको जब भी आप प्रेशर पॉइंट से गेज से माप करें तभी ही खोलें और नहीं तो खोलें ही नहीं। तो और इस तरह से जो है हम पाना से अच्छे तरीके से रेंज से फिट कर दें ताकि आपका लीक भी ना हो, अच्छे तरीके से फिट हो जाए। तो इस तरह से सारा आपको समझ में आ गया होगा। और इसके बाद देख सकते हैं इसके ऊपर से एक ढक्कन रहता है, इस कवर को आप पीले टाइप का जो है यहाँ पे डाल दें ताकि हाइड्रोलिक प्रेशर पॉइंट पे जो है कचरा जमा ना हो जाए। इस तरह से यहाँ पे जो है ये ढक्कन जो है इसको हम लगा देंगे इस तरह से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है कभी भी आप फिर से चेक करेंगे तो वहाँ पे जो है अच्छे तरीके से वो एडाप्टर खुल सके। तो हमारा जो है वीडियो कंप्लीट होता है फ्रेंड्स। तो अगर Seraj Ansari यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को जरूर दबाएं और अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको हर वीडियो के नोटिफिकेशन मिलता ही रहे। मैं ऐसा ही अपने चैनल पे हर एक तरह की जानकारी जेसीबी से रिलेटेड पूरा जानकारी वीडियो पीछे मेरा पड़ा हुआ है तो वहाँ पे प्रोफाइल पे जा कर के देख सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको वीडियो मिले।